distance formula यानी क्या दूरी सूत्र। तो बिफोर distance formula हम एक प्रॉब्लम को देख लेते हैं। तो एक बंदा क्या करता है, पॉइंट ए से ईस्ट की ओर चलता है। तो ईस्ट की ओर हमारा चलता है कितना, थ्री मीटर। देन बंदा क्या करता है, ईस्ट पॉइंट में पहुँचने के बाद वो आपका नॉर्थ की ओर चलता है, कितना चलता है, फोर मीटर चलता है। तो अब हमने क्या पता करना है, अगर वो बंदा सी पॉइंट से ए पॉइंट में आना चाहता है तो उसको कितना चलना पड़ेगा, यानी हमें क्या निकालना है, ए सी निकालना है। यानी कि हमें पता करना है कि जो आपका ए सी है उसके डिस्टेंस कितनी है। तो हम देख सकते हैं कि आपको हमारा क्या बन चुका है, एक राइट एंगल ट्रायंगल बन चुका है। तो हम जानते हैं कि जो आपका राइट एंगल ट्रायंगल होता है उसमें जो आपका हाइपोटेनस का स्क्वायर होता है वो आपका परपेंडिकुलर का स्क्वायर प्लस बेस का स्क्वायर होता है। तो ये हमारा क्या नाइन्टी डिग्री है, तो आपका ए सी क्या हो गया, हाइपोटेनस हो गया। तो ए सी का स्क्वायर हमारा क्या हो जाएगा, बेस का स्क्वायर प्लस क्या परपेंडिकुलर का स्क्वायर। तो ए बी हमारा कितना है, थ्री है, तो थ्री का स्क्वायर, बी सी हमारा कितना है, फोर है, फोर का स्क्वायर। तो थ्री का स्क्वायर नाइन, फोर का square sixteen, nine plus sixteen twenty five. तो ए सी स्क्वायर कितना आ गया आपका, ट्वेंटी फाइव आ गया। तो ए सी कितना आ जाएगा हमारा अंडर ट्वेंटी फाइव, यानी जो आपका ए सी आ गया वो हमारा कितना आ गया, फाइव। तो बंदे को सी से अगर ए पॉइंट में आना है तो उसको कितना चलना पड़ेगा आपका, फाइव मीटर। ये तो हमारा तब है जब हमें क्या पता है ए बी और बी सी के बीच की डिस्टेंस मालूम है। अब आइए distance formula यानी क्या दूरी सूत्र। तो distance between two point P x one comma y one and Q x two comma y two. तो हमें दो पॉइंट दिए गए हैं क्या, पी एंड क्या क्यू। तो हमने क्या निकालना है, पी क्यू डिस्टेंस को क्या करना है, फाइंड आउट करना है। तो उसके लिए आपके पास एक फॉर्मूला होता है P Q equal to under root x two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर। या आप इसी फॉर्मूले को लिख सकते हो P Q equal to under root x one minus x two का whole square plus y one minus y two का होल स्क्वायर। दोनों ही फॉर्मूला आप यूज कर सकते हो, क्योंकि हमारा क्या है x two minus x one, अगर हम अंदर सॉल्व करके हमारा माइनस भी आता है तो हमें पता है कि माइनस का स्क्वायर क्या होता है, प्लस होता है, तो इससे आपका कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है। तो आइए इस फॉर्मूले को हम क्या करते हैं, ड्राइव करते हैं। तो हमारे पास टू पॉइंट दिए हैं क्या, पी एंड क्यू। तो हम क्या करेंगे, ये हमारी क्या है एक्स एक्सिस, ये हमारी क्या है वाई एक्सिस। तो पी को हम से ये हमारा क्या है ओरिजिन है। तो एक्स वन क्या होगा, ओरिजिन से लेके इस पॉइंट की डिस्टेंस, इसे हम बोल देते हैं एम, ये आपका एन, ये टी। तो ओरिजिन से लेके एम तक की डिस्टेंस हमारी क्या होगी एक्स वन, और ओरिजिन से लेके एन तक डिस्टेंस हमारी क्या होगी एक्स टू। तो अब हमने क्या निकालना है, एम एन निकालना है। तो आपको एम एन कैसे मिलेगा, जब आप इस पूरे एक्स टू में से क्या माइनस कर देंगे, एक्स वन को माइनस कर देंगे, तो हमारा एम एन क्या हो गया, एक्स टू माइनस क्या एक्स वन। तो हम देख सकते हैं कि हमारा क्या एक रेक्टेंगल टाइप का बन रहा है। तो अगर हमारा ये x two minus x one है तो हमारा ये भी क्या होगा, एक्स टू माइनस क्या होगा, एक्स वन ही होगा। और यहाँ पर हमारा क्या बनता है, ये 90 डिग्री का एंगल। वाई वन क्या होगा, पी एम, पी एम हमारा क्या होगा वाई वन। ऐसे वाई टू क्या होगा, इस क्यू से और एन के बीच की डिस्टेंस कितना, वाई टू। अगर ये वाई वन है तो ये भी हमारा क्या होगा, वाई वन ही होगा। तो ये पूरा हमारा क्या है, यहाँ से लेके यहाँ तो वाई टू है और इतना सा पार्ट हमारा क्या है वाई वन है। तो हमें क्या निकालना है क्यू टी। तो क्यू टी हम कैसे निकालेंगे, जब आप वाई टू माइनस क्या माइनस कर देंगे वाई वन, तो ये हमारा हो जाएगा वाई टू माइनस क्या वाई वन। तो हमारे पास एक क्या मिल गया है आपको, राइट एंगल triangle मिल गया है, जिसमें हमारा जो क्यू टी है वो आपका है वाई टू माइनस क्या वाई वन, और जो हमारा पी टी है वो है आपका एक्स टू माइनस क्या एक्स वन। तो पाइथागोरस थ्योरम का यूज करके हम पी क्यू की वैल्यू निकालेंगे। तो पी क्यू हमारा क्या है इसके सामने है तो हाइपोटेन्यूज। तो जो आपका हाइपोटेन्यूज का स्क्वायर होता है वो आपका बेस का स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर का स्क्वायर होता है अकॉर्डिंग टू पाइथागोरस थ्योरम। तो बेस हमारा कितना है x two minus x one, तो एक्स टू माइनस क्या एक्स वन का होल स्क्वायर। परपेंडिकुलर हमारा कितना है क्यू टी, वो आपका कितना है y two minus y one, तो वाई टू माइनस वाई वन का होल स्क्वायर इक्वल टू क्या एच, एच हमारा क्या है पी क्यू का क्या स्क्वायर। तो यहाँ से हमारा क्या हो गया, अगर स्क्वायर हटाते हैं तो हमारा क्या लग जाता है अनरूट। तो हमारे फॉर्मूला क्या हो गया है Y two minus Y one का होल स्क्वायर। ये हमने क्या कर दिया, अपना फॉर्मूला क्या कर दिया, ड्राइव कर दिया। यही हमारा क्या होता है, distance formula. तो बात करते हैं क्या सम इंपॉर्टेंट नोट्स। तो जो हमारे कोऑर्डिनेट होते हैं ओरिजिन के, वो आपका क्या होता है जीरो कॉमा जीरो, यानी हमारे जो इस पॉइंट के कोऑर्डिनेट होते हैं वो हमारे होते हैं जीरो कॉमा जीरो। अब बात करते हैं क्या एक्स एक्सिस। एक्स एक्सिस में हमेशा आपका क्या होता है, वाई क्या होता है, जीरो होता है। तो कोऑर्डिनेट ऑन एक्स एक्सिस हमारे क्या होता है, एक्स कॉमा जीरो। बात करते हैं क्या वाई एक्सिस में, तो इस वाई एक्सिस में आपका किसी भी पॉइंट पे एक्स हमारा कितना होता है, जीरो होता है। तो कोऑर्डिनेट्स ऑन वाई एक्सिस क्या, जीरो कॉमा। तो हम एक क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं, find distance between the points two comma three and four comma one. तो let point P X one comma Y one क्या हो गया हमारा two comma three, and point Q को बोलते हैं एक्स टू कॉमा कितना Y two, four comma one. तो distance formula क्या होता है आपका, P Q equal to under root X one minus X two का whole square plus Y one minus Y two का होल स्क्वायर। तो एक्स वन कितना है हमारा टू, तो टू, एक्स टू कितना हमारा फोर, तो टू माइनस फोर का whole square plus Y one कितना हमारा थ्री, वाई टू कितना है वन, जो ये two minus four minus two का square, three minus one two का स्क्वायर, टू का स्क्वायर फोर, टू का square four, four plus four under root eight. तो अंडर रूट एट को हम क्या भी लिख सकते हैं, टू रूट टू, यानी कि टू रूट टू यूनिट्स। तो सपोज हमारा क्या था, ये हमारा क्या था पॉइंट पी था और हमारा क्या था पॉइंट क्यू था। तो हमने क्या निकाल दिया आंसर, पी और क्यू के बीच की डिस्टेंस टू रूट टू। तीन पॉइंट कब आपके कोलिनियर होते हैं, जब आपके वो एक ही लाइन में होते हैं। यानी कि अगर हमारे पास क्या है, एक लाइन है हमारी ये, अगर ये हमारा पॉइंट ए है, ये आपका पॉइंट बी है, ये आपका क्या है पॉइंट सी है, तो हमने बताना है कि हमारे ये तीनों पॉइंट आपके क्या हैं, कोलिनियर हैं। तो हम क्या करते हैं, डिस्टेंस फॉर्मूले से हम ए बी निकाल लेंगे, ऐसे ही बी सी निकाल लेंगे, ऐसे हम क्या निकाल लेंगे, सी ए निकाल लेंगे। अगर हमारा A B plus B C equal to क्या आ जाए, सी ए आ जाए, तो हम कहेंगे कि जो हमारे ए बी सी तीन पॉइंट हैं हमारे क्या हैं, कोलिनियर हैं। या आपके किन्हीं भी।
तो हमने चेक करना है कि जो हमें थ्री पॉइंट्स गिवन है वो आपके कोलिनियर है या नहीं है। तो हम क्या करते हैं, distance formula का यूज करके जो हमारे पॉइंट दे रखे हैं हम क्या निकालते हैं, डिस्टेंस को फाइंड आउट करते हैं। तो सबसे पहले हमने क्या किया है, ए और बी पॉइंट के बीच का डिस्टेंस निकाला है, ऐसे हमने बी सी का निकाला है, ऐसे हमने क्या निकाला है, सी का निकाला है। तो हमने कोलिनियर में पढ़ा था, अगर हमारे टू डिस्टेंसों का सम थर्ड डिस्टेंस के इक्वल आ जाता है तो हमारे तीनों पॉइंट क्या होते हैं, कोलिनियर होते हैं। तो जैसे कि हम देख सकते हैं यहाँ को जो आपका A B plus B C है ये ना फाइव प्लस कितना फाइव आर को जो हमारा कितना हो गया आपका टेन, ये किसके इक्वल है हमारा ए सी के इक्वल है। तो इसलिए हमारा ये ए बी और सी पॉइंट आपके क्या होंगे, कोलिनियर होंगे, यानी कि हमारे तीनों पॉइंट क्या होंगे, एक ही लाइन में एग्जिस्ट करेंगे। If four points are given, check whether it is a square, rhombus, rectangle and क्या पैरेललोग्राम। तो बात करते हैं क्या स्क्वायर और रोम्बस की। अगर हमारे फोर साइड्स क्या आ जाती हैं, इक्वल आ जाती हैं, तो हमने फिर चेक करना है कि वो आपको रोम्बस है या आपका स्क्वायर है, क्योंकि जो हमारी फोर साइड होती हैं वो आपकी स्क्वायर की भी और रोम्बस की भी क्या होती हैं, इक्वल होती हैं। तो फिर हम चेक करेंगे क्या डायगोनल्स। तो हम देखते हैं कि जो आपका स्क्वायर होता है उसके डायगोनल हमारे क्या होते हैं, इक्वल होते हैं। तो ए सी इक्वल क्या होता है, बी डी होता है। अगर हमारे डायगोनल इक्वल आ जाते हैं तो जो आपके गिवन पॉइंट हैं उनसे क्या बनेगा, आपका स्क्वायर बनेगा। अगर आपका जो डायगोनल है वो हमारा क्या हो जाता है, अनइक्वल आ जाता है, यानी A C does not equal to कितना, बी डी, तो जो हमारा गिवन पॉइंट है उनसे आपका क्या बनेगा, रोम्बस बनेगा। अब बात करते हैं अगर आपका A B equal to C D आ रहा है and A D equal to क्या आ रहा है, बी सी के आ रहा है। अगर आपकी टू पेयर्स ऑफ साइड का लेंथ हमारा क्या आ रहा है, इक्वल इक्वल आ रहा है, तो वो हमारा या तो रेक्टेंगल हो सकता है या तो हमारा क्या हो सकता है, पैरेललोग्राम हो सकता है। अब हमने चेक करना है कि आपको वो रेक्टेंगल है या क्या पैरेललोग्राम है, तो हम फिर से क्या निकालेंगे, डायगोनल्स निकालेंगे, क्योंकि जो आपका रेक्टेंगल होता है उसके डायगोनल हमारे क्या होते हैं, इक्वल होते हैं, और जो आपका पैरेललोग्राम होता है उसके डायगोनल हमारे क्या होते हैं, अनइक्वल होते हैं। तो अगर वो रेक्टेंगल होगा तो हमारे क्या होंगे, डायगोनल आपके क्या होंगे, इक्वल होंगे। अगर वो पॉइंट हमारे क्या बना रहे होंगे, पैरेललोग्राम बना रहे होंगे, तो हमारे डायगोनल क्या होंगे, अनइक्वल होंगे। तो इस तरीके से आप पता लगा सकते हैं कि जो आपके गिवन चार फोर पॉइंट हैं वो हमारे स्क्वायर बना रहे हैं, रोम्बस बना रहे हैं, रेक्टेंगल बना रहे हैं या पैरेललोग्राम बना रहे हैं बाय यूजिंग distance formula.